आज ही doubtnet app डाउनलोड करें doubtnet पर होगा अब आपके सभी maths, chemistry, physics और biology डाउट्स का सफाया बस अपने question की photo खीचो बसे crop करो और तुरंत वीडियो solution पाऊ डाउनलोड नाउ आप देखो motion in plane का example है आपके सामने एक particle initially यहाँ पे है और उसको speed इस direction में दे रखी है t is equal to 0 पे बात कर रहा हूँ ठीक है t is equal to 0 से जैसे हम t is equal to 0 plus delta t पे जाते हैं तो उसका भाई acceleration स्टार्ट हो जाता है इस direction में और obviously जब उसका acceleration xy plane में है तो उसकी velocity change होती होगी ठीक है तो बात करते हैं अगर acceleration है उसका a total 1.5 meter per second square ठीक है तो ax acceleration in x direction कितना हो जाएगा देखो इसका cos component है ना यानि कि 1.5 times cos 37 और y direction में जो होगा वो कितना हो जाएगा इसका sin component यानि कि 1.5 times sin 37 ठीक है आप देखो यह होता है 4 by 5 cos 37 की वाली क्यों होती है 4 by 5 ठीक है तो यह 0.3 times cancel out होगा तो यह आगा 1.2 meter per second square similarly यहाँ पे यह होगा 3 by 5 तो 1.5 into 3 by 5 लिखोंगा तो यह 0.9 meter per second square तो इसके अलग-अलग x और y direction के acceleration साले जब भी motion in plane का कोई भी question आता है तो सबसे पहले क्या करना चाहिए motion को दो अलग-अलग part में divide कर लो x direction की motion अलग y direction की motion अलग और उसको अलग-अलग separate दो अलग-अलग cases बान के solve करो ठीक है ax t ठीक है यह ux क्या है यह initial यानिकि t is equal to 0 पर और vx क्या है यह final यह इनिकि t is equal to 4 seconds एक्स क्या है x direction का acceleration और t क्या है time यानिकि 0 से 4 के बीच में कितना time लेगा 4 seconds तो भी मेरे पास जो vx आएगा वह आ जाएगा vx is equal to 8 meter per second x direction में दे रखका है ना along x axis में कितना 8 meter per second plus acceleration कितना है भाई x direction में 1.2 ठीक है और time कितना है 4 ठीक है तो यह हो जागा 8 plus 4.8 यानिकि 12.8 meter per second यह होगी x direction की velocity ठीक है हमें क्या करना वेजिस्टी और पार्टिकल की पोजिशन फाइंड करने t is equal to 4 seconds तो x direction क्या है similarly मैं y direction की भी निकाल सकता हूँ ठीक है y direction क्या है यह भाई u y plus a y t अब उसकी initial जो t is equal to 0 पे velocity है वो तो भाई x direction में ही है y में तो ही नहीं तो y के लिए क्या लिकूंगा 0 तो यहां पर equation में मैं value put करता हूँ 0 plus acceleration in y direction कितना है 0.9 ठीक है और t कितना है टाइम चार ठीक है तो यह कितना आ जाएगा 3.6 meter per second आगी एक्स यह आगी आगी वेलोसिटी next direction यह velocity y direction ठीक है अब net velocity जो अगर मैं निकालूंगा तो वो कैसे निकालूंगा वह नेट जो का सम कैसे निकलता है अंडर रूट में इसका स्कार प्लस इसका स्कार प्लस टू टाइमस दोनों का multiplication और कॉस्ट कॉस्ट 90 के बिच का angle है ठीक है तो लिखता हूं मैं vx क्या है vx मेरे पास 12.8 का स्क्वेर ठीक है प्लस वी वाई क्या है 3.6 का स्क्वेर प्लस टू टाइमस वी एक्स वी वाई कॉस्ट 90 के वैल्यू जीरो होती है इसलिए मैं यहां पर लिखके दिखा नहीं रहा हूं तो यह आपके पास आ गया solve करेंगे इसको तो it will become 13.3 meter per second यह होगे आपकी velocity at time t is equals to 4 second पर है अम मैं इसकी position find करता हूं ठीक है position कैसे find करूंगा position का मतला मैं इसको coordinate find करने ठीक है तो x coordinate के लिए x मान लेता हूं में displacement इसका जो हुआ है particle का वो कितना होगा u x t plus half a x t square और y direction में कितना displacement होगा इसका u y t plus half a y t square ठीक है यह होगा तो भाई इसको solve कर लेते हैं x direction में इसकी initial speed कितनी है 8 time कितना है 4 plus 1 by 2 acceleration in x direction है 1.2 और यहाँ पे 4 का square यह निकि 16 ठीक है यह आ गया similarly y direction के लिए solve करूंगा u y t यहनिकि initial velocity in y direction कितनी है 0 plus half a y की direction में acceleration कितना 0.9 meter per second square और time की value 4 यानिकी 16 लिख दूंगे यह आ गहीं तो इसको solve करते हैं it will become 32 plus यह देखो 8 times गया 99.6 आ गया ठीक है और यहां से y की value कितनी आ जाएगी यह आ जाएगा 7.2 ठीक है तो यह आ जाएगा आपके पास 41.6 और 7.2 यानिकि जो coordinate होंगी position पूछी गई न तो origin से कितना दूर चला जाएगा origin मैं 0-0 पर मान रहा हूं तो final position होगी जो final position of particle at t is equal to 4 seconds जो होगी वो कितनी होगी वो गया आपकी 41.6,7.2 Classics to 12 से लेके Need IIT जेही Means और Advanced के लेवल तक 10 मिलियन से जादा स्टुडेंट्स का भरोसा आज जी डाउनलोड करे डाउटने टाप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8444 चार्स उपर